नमस्कार मित्रों, मैं Harivadan Choksi, Lalkitab वास्तु एक्स। मित्रों, आजकल दुनिया में बहुत सारी तकलीफ़ें हैं। कोई अपने मन की बात जिसे वो प्रेम करता है, जिसे वो चाहता है, जिसे वो पाना चाहता है, उसे कह नहीं पाता। तो हम अपने मन की बात उस पात्र तक पहुंचाए जिसे हम चाहते हैं, जिसे हम पाना चाहते हैं, जिसे हम अपनी ज़िंदगी से जोड़ना चाहते हैं। तो इसको हमें कैसे कह, कहना चाहिए? हम कह नहीं पा रहे, हमारे में हिम्मत नहीं है, हम इतनी खुली बात इतनी जल्दी से कह नहीं पा रहे हैं। तो अभी इसको हम कैसे कहें? तो इसके लिए हमें शुक्र का उपाय करना चाहिए। एक शुक्र अपने मन की बात सामने वाले तक पहुंचाना। आप जिसे प्रेम करते हो, जिसे चाहते हो, जिसे पाना चाहते हो, उस व्यक्ति तक आपके मन की बात हम बहुत सरलता से कैसे पहुंचाएं? तो ये एक बहुत सरल लाल किताब का उपाय है जो शुक्र से जुड़ा हुआ है। शुक्र पति पत्नी का कारक है, प्रेमी प्रेमिका का कारक है। आप जिसे चाहते हो, जिसे अपने जीवन में जोड़ना चाहते हो, उसे जोड़ने के लिए आपको शुक्र से जुड़ना पड़ेगा। तो ये उपाय हम कैसे करें? तो मित्रों, ये बहुत सरल उपाय है और अगर ये आप करते हो तो मैं आपको बताता हूँ कि आप हंड्रेड परसेंट आप अपने दिल की बात सामने वाले तक बहुत आसानी से पहुँचा पाओगे। शायद वो भी बन जाए कि भाई वो भी आपको समझ ले और आप दोनों एक दूसरे की बात समझ के आगे चल सको। तो इसके लिए आपको क्या करना है, उपाय क्या करना है? तो उपाय में शुक्र, शुक्र का ग्रह सफ़ेद कलर से जुड़ा हुआ है। सफ़ेद फूल लेने जिसमें बहुत अच्छी खुशबू हो, खुशबूदार अच्छे फूल लीजिए। बारह फूल लीजिए, बारह सफ़ेद फूल शुक्रवार के दिन। कोई गार्डन जैसी जगह है जहाँ हरी घास फैली हुई है, खुला मैदान है, जहाँ स्वच्छ जगह है, गंदगी नहीं है, ऐसी जगह पे जाइए। बारह फूल अपने हाथ में रख के सूर्य भगवान को अपने हाजिर में गिन कर इन मन में आप अपना भाव बनाए कि भाई ये मेरी जो मन की बात है वो मैं जिस पात्र को बोलना चाहता हूँ वहाँ तक पहुँचे, और वो चीज़ आप अपनी मन की भावना से ये करके प्रार्थना करके आप ज़मीन पर रख दो, घास पर रख दो। ज़मीन शुक्र है, आपके हाथ में जो फूल है वो शुक्र है और आप जिसे पाना चाहते हो वो भी शुक्र से जुड़ा हुआ पात्र है। तो अगर ये उपाय अगर आपने कर लिया, और ये उपाय आपको करना है बारह दिन लगातार, अगर बारह दिन लगातार आप ये उपाय कर लेते हो तो मैं कहता हूँ कि आप बहुत अच्छी तरह अपने मन की बात सामने वाले तक पहुँचा पाओगे और इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। और वो सामने वाली जो भी व्यक्ति वो आपके मन के भाव समझ जाएगी और आपके साथ जुड़ने के लिए वो भी सोचेगी, आप भी सोचोगे। अगर आपकी ज़िंदगी में ये चीज़ लिखी है कि भाई आप जुड़ो, भगवान ने चाहा तो आप जुड़ जाओ। और एक बात और बता देता हूँ कि भैया ये उपाय आप तीन बार आजमा लो। तीन बार के बाद अगर आपको ये पात्र नहीं मिलता है तो आप इसे उपाय को वहीं बंद कर दे। क्यों ज़बरदस्ती प्रेम करना फिर आपको आगे जीवन में तकलीफ देगा। तो तीन बार कर लो, वो पात्र आपके पास आना है आ जाएगा, नहीं आना है वहीं रुक जाएगा। तो ये उपाय तीन बार से ज़्यादा आप नहीं करोगे, ये भी आप ध्यान में रखिए और इसका अच्छा रिजल्ट्स मिले ऐसी मनोभावना के साथ ये उपाय करिए और अपने चाहते पात्र तक पहुंचने की पूरे पूरी कोशिश कीजिए और इसमें आप आगे निकल जाएं। तो मित्रों, ये छोटे छोटे उपाय की श्रृंखला में आज का उपाय था। अगले उपाय के साथ मिलेंगे अगले शनिवार को। तो आज मैं आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार मित्रों। ये वीडियो आपको पसंद आए तो आगे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, यूट्यूब देखने वाले इसे सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि किसी और को भी ये काम आ सके, ये उपाय से वो अपने जीवन साथी को पा सके, अपने चाहते पात्र को पा सके, अपने प्रेमी प्रेमिका को पा सके। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत सरल उपाय से मैंने जोड़ के दी है। जो फूल शुक्र है, ज़मीन शुक्र है, तो इसलिए ये उपाय का असर बहुत अच्छा और बहुत जल्द आता है। तो ये उपाय आप अवश्य करें और अपने जीवन को बदलें। तो चलो बदलिए ज़िंदगी। नमस्कार।